नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं सांत्वना आपके साथ। bihar की mahagathbandhan सरकार में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का सिलसिला शुरू हो गया है, जहां जदयू एक तरफ RJD को अल्टीमेटम दे रही है, अपनी नाराजगी जाहिर कर रही है, तो वहीं RJD नेता अपनी बयानबाजी से थक नहीं रहे हैं। इन सबके बीच कांग्रेस ने बड़ा फैसला लिया है और नीतीश तेजस्वी को दिखा दिया है कि किस प्रकार सरकार चलती है। जी हां, कांग्रेस ने एक पॉलिटिकल कमेटी का गठन किया किया है, जिसमें कई वरिष्ठ नेताओं को शामिल किया गया है ताकि बड़े राजनीतिक फैसले bihar में किस प्रकार लिए जाएं, किस प्रकार bihar की सरकार चलेगी, कांग्रेस किस प्रकार काम करेगी, उन सब चीजों पर विचार विमर्श किया जाएगा। कांग्रेस की तरफ से जो फैसला निकलकर सामने आया है उससे नीतीश और तेजस्वी दोनों के होश उड़ गए। दरअसल mahagathbandhan के अंदर चुनाव के बाद से नई सरकार बनने के बाद तक उपेक्षा का दंश झेल रही कांग्रेस में bihar में बड़े राजनीतिक फैसले लेने के लिए पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी बनाई है। कमेटी का गठन पूर्व राज्यपाल निखिल कुमार की अध्यक्षता में की गई है। इसमें प्रदेश स्तर के 24 नेताओं को रखा गया है। इसके अलावा 10 विशेष आमंत्रित नेता भी हैं। बता दें कि अब तक mahagathbandhan, जिसमें अब जदयू भी शामिल है, कोऑर्डिनेशन कमेटी नहीं बना पाई है। इसकी मांग भी कांग्रेस उसी तरह से नहीं कर रही जिस तरह से माले कर रही है। RJD के विधायक सुधाकर सिंह ने भी कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने की मांग की है, लेकिन नीतीश कुमार की चुप्पी है। बिहार कांग्रेस पर यह आरोप लगता रहा है कि उसके कई फैसले लालू यादव के रणनीतिक चालों या नीतीश कुमार के रणनीतिक चालों के तहत लिए जाते हैं। हाल में जब पूर्व केंद्रीय मंत्री और वर्तमान में राज्यसभा सदस्य अखिलेश प्रसाद सिंह को प्रदेश कांग्रेस का अध्यक्ष बनाया गया तो यह चर्चा जोरों से उठी कि अखिलेश प्रसाद सिंह लालू यादव के खास है, इसीलिए उन्हें ये पद दिया गया। हालांकि इस चर्चा के विरोध में कांग्रेस नेता अनिल शर्मा का तर्क भी सामने आया, लेकिन राजनीति में जो परसेप्शन बन जाता है फिर बन ही जाता है। bihar में विधानसभा चुनाव में कांग्रेस ने mahagathbandhan में 70 सीटें चुनाव लड़ने के लिए जिद करके ले ली, लेकिन उस पर जीत हासिल कर पाई सिर्फ 19 सीटों पर। दूसरी तरफ माले ने 12 सीटों पर जीत हासिल की। तब RJD में नाराजगी बढ़ी। RJD नेताओं ने माना कि कांग्रेस के खराब परफॉर्मेंस की वजह से ही कांग्रेस को इतनी कम सीटें आई हैं। कांग्रेस का तर्क रहा कि उन्हें कमजोर सीटें दे दी गई, इसीलिए ऐसा परफॉर्मेंस रहा। तेजस्वी यादव तो इतने नाराज हुए कि विधानसभा चुनाव के बाद तारापुर, कुशेश्वर स्थान, बोचहा, गोपालगंज, मोकामा, कुढ़नी उपचुनावों में कांग्रेस ने RJD को अलग थलग कर दिया और कांग्रेस की सीट पर भी अपने उम्मीदवार दे दिए। तानातानी की स्थिति बनी रही। अब नीतीश तेजस्वी सरकार में कांग्रेस मंत्रिमंडल में शामिल है। कांग्रेस की तरफ से पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी का गठन किया गया है, जिसमें कई नेताओं को शामिल किया गया है। कुल 24 नेता इस कमेटी के सदस्य हैं, जहां 10 विशेष नेताओं को आमंत्रित भी किया गया है। सबकी अलग लिस्ट तैयार हो गई है, जहां एक तरफ mahagathbandhan के भीतर कोऑर्डिनेशन कमेटी बनाने की मांग उठ रही है, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने चुप्पी साध रखी है और दूसरी तरफ कांग्रेस ने अपना बोलबाला कायम करने के लिए, अपना वर्चस्व कायम करने के लिए और नीतीश तेजस्वी को एक तरीके से सीख देने के लिए पॉलिटिकल अफेयर्स कमेटी का गठन कर दिया है, जिसके बाद ये एक जवाब है नीतीश और तेजस्वी के मुंह पर कि कांग्रेस किस तरीके से bihar में काम करेगी। कांग्रेस पूरी तरीके से रास्ते पर आ चुकी है और अब किसी भी तरह की कोई लापरवाही या कोताही बढ़ती नहीं जाएगी। फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। नमस्कार।